A very good evening to all of you. सभी प्यारे व्यूअर्स का welcome है कंप्लीट English Grammar की सीरीज़ के पार्ट नंबर 39 में। मेरा नाम है अमन बहल और इस तरीके से मैं आपको इस सीरीज़ में एसएससी और बैंक्स, इवन यूपीएससी और रेलवेज, डिफेंस एग्जाम भी आ जाएंगे, सबकी ग्रामर इस तरीके से करवा रहा हूँ। इसके बाद ना तो आपको कोई बुक खोलनी है और ना ही किसी पेड कोर्स को ज्वाइन करना है। अगर आपने उनतालीस पार्ट अभी तक मेरे साथ चलते हुए आए हो तो आपको पता होगा एज ए टीचर मैं आपको ट्रेन कर रहा हूँ, ना कि एज ए स्टूडेंट। तो टीचर की तरह मैं आपको ग्रामर यहाँ पे सिखा रहा हूँ। शुरू कर लें। कंजंक्शन का एडवांस पार्ट है। पिछले पार्ट तक मैंने आपको बेसिक कंजंक्शन करवा दी हैं, रूल नंबर आठ तक, है ना, Correlative conjunctions. लेकिन ये Conjunctions के सारे रूल्स बहुत ईजी थे। आज अपने करेंगे एडवांस वाले और इस क्विज से आपको आइडिया लग जाएगा। आप कितने भी अच्छे हों इंग्लिश में, कितने भी धुरंधर हों, ये पांच क्वेश्चंस में से कम से कम एक क्वेश्चन जरूर गलत करेंगे। कम से कम बोल रहा हूँ, तीन गलत होंगे एवरेज हर पर्सन के। और दूसरा, गलत तो आप करेंगे करेंगे, जो सही कर रहे हैं उनके पीछे का आपको लॉजिक भी अच्छे से नहीं पता होगा कई क्वेश्चंस के अंदर, समझ रहे हो ना। तो अपनी पूरी क्लास का आज का निचोड़ यही है कि हर बच्चा आप में से, हर लड़का और लड़की क्लास पूरी होने के बाद इस क्विज को हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से और कॉन्फिडेंस से सॉल्व करेगा, सही सही मार्क्स निकालेगा। शुरू कर लें। वीडियो को एक लाइक they करके शेयर कर देना। कंटेंट मैं आपको वो दे रहा हूँ जो टीचर्स पेड में भी नहीं दे रहे हैं। दस मिनट की वीडियो में आप खुद रियलाइज़ करेंगे ऐसा कंटेंट कहीं भी अवेलेबल नहीं है। चलो, घबराना नहीं है, बस अपना फोकस बना के रखो, इतना ही मैं चाहता हूँ। थोड़े एडवांस रूल्स हैं। पिछले पार्ट में आपने ये चार्ट देख लिया था। इस चार्ट में मैंने आपको बता दिया था कि कंजंक्शन का पूरा जो चैप्टर है ना, उसकी बाइबल यही है। इस चार्ट को जिसने समझ लिया उसका कंजंक्शन चैप्टर पूरा हो गया है ना। आज इसी चार्ट को अपने आगे बढ़ाएंगे, इसमें से एडवांस्ड वाले क्वेश्चन को निकालेंगे। आ जाओ अपनी फर्स्ट स्ट्रक्चर पे। साइड में आपको चार्ट मिलेगा पूरा का पूरा, इसी को देख करके हमें सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। पहली स्ट्रक्चर है हमारी टू टू वाली। इस सेंटेंस को आप देख लो ध्यान से। The questions were so difficult to answer. सवाल बड़े मुश्किल थे, सवाल बड़े मुश्किल थे जवाब देने के लिए। मतलब सवालों का लेवल इतना ज़्यादा था कि मैं जवाब ठीक से दे ही नहीं पाया। समझ गए सेंटेंस का मीनिंग, समझ गए ना। अब इस स्ट्रक्चर को समझो ध्यान से। स्ट्रक्चर कहती है टू, एक तो टी डबल ओ वाला टू और एक फिर दूसरा टू, ये वाला टू और बाद में इन्फिनेटिव, मतलब ये पूरा इन्फिनेटिव बना दे और बीच में लगाओ एक एडजेक्टिव। अगर इस सेंटेंस को मैं सही स्ट्रक्चर में लिखना चाहूँ तो यहाँ पे सो को निकालूंगा और इसकी जगह पे टी डबल ओ वाला टू लिखूंगा। The questions were too difficult, too difficult to answer. अब देखो ये वाला sentence, the questions were too difficult that I could not answer them. सवाल इतने ज़्यादा डिफिकल्ट थे कि मैं उनका जवाब नहीं कर पाया। दोनों सेंटेंस का मीनिंग वही है, यहाँ भी सवाल मुश्किल थे जवाब नहीं कर पाया, यहाँ भी वैसा ही केस है, लेकिन स्ट्रक्चर गई बदल। अब देखो यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बनती है, आपको उस दैट को देख करके उसका आइडिया लगाना है। स्ट्रक्चर का नाम है सो that. यहाँ पे टू डबल ओ वाला टू नहीं लगेगा, यहाँ पे लगेगा so difficult that I could not answer them. समझ गए ना। दोनों स्ट्रक्चर का मीनिंग एक ही है, दोनों स्ट्रक्चर्स का मीनिंग एक ही है। पहली वाली स्ट्रक्चर में टू प्लस में एडजेक्टिव प्लस में इन्फिनेटिव, दूसरी वाली स्ट्रक्चर में सो प्लस में एडजेक्टिव प्लस में पूरा का पूरा एक Clause. Clause मिले तो सो that, और अगर आपको एडजेक्टिव के बाद में इन्फिनेटिव मिले तो टू टू।
समझ गए? अब देखो इसमें थोड़ा सा और एडवांस होते हैं। इन दोनों स्ट्रक्चर में एक थोड़ा सा डिफरेंस भी है। डिफरेंस समझो। पहली वाली स्ट्रक्चर में जब आप पॉजिटिव इसको बना रहे हो, दूसरी वाली स्ट्रक्चर में नोट आ जाएगा। The questions were so difficult to answer, सवाल इतने मुश्किल थे कि मैं जवाब नहीं दे पाया, लेकिन इसमें कहीं भी नोट नहीं लगा हुआ। टू डिफिकल्ट टू आंसर जो है इतना लिख करके मैंने ऑलरेडी नोट को इसमें डाल दिया है। इस स्ट्रक्चर में कहीं आपको नोट नहीं दिखेगा, लेकिन जब मैं इस स्ट्रक्चर को बना रहा हूँ यहाँ पे आपको नोट लगा हुआ दिखेगा। The questions were so difficult that I could not answer them. समझ गए ना? तो यहाँ पे अगर पॉजिटिव आया है तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा, यहाँ पे नेगेटिव आया तो यहाँ पे क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। अब आ जाओ इसका एडवांस वर्जन। दो सेंटेंस आपके सामने लिखे हुए हैं, सही से समझ में आ जाएगा तो एक बार में समझ में आ जाएगा, है ना। The questions were too easy to answer, सवाल बड़े आसान थे आंसर करने के लिए। यहाँ पे टू लगा है, यहाँ पे टू लगा है, स्ट्रक्चर बिल्कुल फॉलो हो रही है टू टू वाली, बीच में एडजेक्टिव आ रहा है ये भी ठीक है, बाद में बेर इन्फिनिटिव आ रहा है, आंसर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, जवाब देना ये भी ठीक है। ग्रामेटिकली 100% करेक्ट सेंटेंस है। इसी सेंटेंस को मैंने यहाँ खोल दिया है। Questions were so easy that I could not answer them, सवाल इतने आसान थे कि मैं उनका जवाब नहीं दे पाया। टू की जगह पे सो लग गया, इस टू की जगह पे दैट लग गया और बाद में पूरा का पूरा Clause आ गया। ये भी 100% ग्रामेटिकली सही है। यहाँ पे प्लस वाला सेंटेंस है, अफर्मेटिव है, इसीलिए हमने यहाँ पे नोट लगाया। आपको देख लिया ना फॉर्मूला नीचे, अगर ऊपर अफर्मेटिव हो तो नीचे नेगेटिव होगा। ये वाला सेंटेंस में नोट नहीं आ रहा तो इस वाले सेंटेंस में नोट हमने लगाया। ग्रामर के हिसाब से करेक्ट है, लेकिन मीनिंगफुली दोनों सेंटेंस गलत हैं। अब देखो कैसे, सवाल इतने आसान थे कि मैं जवाब नहीं कर पाया। देखो, या तो आपने जवाब किया सभी का बड़े अच्छे से इसलिए आसान थे, या फिर आप जवाब नहीं कर पाए इसलिए वो मुश्किल थे। समझो, आपको आसान भी लग रहे हैं और आप कह रहे हो मैं जवाब नहीं कर पाया, इतने आसान थे कि मैं जवाब नहीं कर पाया, मतलब सेंटेंस जो है मीनिंगफुली गलत हो गया ये। अब क्या इलाज करें? इसका एक इलाज होता है, यहाँ पे ईजी की जगह डिफिकल्ट लगाया जाए, यहाँ पे ऊपर भी ईजी की जगह डिफिकल्ट लगाया जाए, दोनों स्ट्रक्चर सही हो जाएंगी। और दूसरा तरीका क्या है, यहाँ से इस नोट को निकाल दिया जाए। आप ऐसा लिख दो, questions were so easy that I could answer them, सवाल इतने आसान थे कि मैं उनका जवाब कर पाया। I was able to, या यूं लिख दो I was able to answer them. समझ रहे हो मेरी बात को? इस नोट को निकालने से सेंटेंस मीनिंग बन, मीनिंगफुल बन जाएगा। अगर ऐसा है, यहाँ पे नोट को निकाल लूंगा तो ऊपर वाले के अंदर जैसे ही नीचे नीचे पॉजिटिव बनेगा ऊपर नेगेटिव बनेगा। अब यहाँ पे नोट को घुसाना पड़ेगा और नोट कहाँ आएगा, टू से जस्ट पहले। याद रखें कभी भी टू के बाद में इन्फिनिटिव के बीचों बीच नोट को हम ये नहीं जो है बीच में फिक्स नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ मैं लिखूंगा the questions were too easy not to answer. समझ गए? बस ये इसका एडवांस्ड वर्जन है। आपको सेंटेंस को मीनिंगफुली भी देखना है। जब भी ये स्ट्रक्चर आपको मिले ना, उसको खोल करके देख लेना, ऐसा ना हो उसका मीनिंग जो है अजीब सा निकल रहा हो, गलत निकल रहा हो। अगर गलत निकल रहा होगा तो समझ जाना टू से पहले नोट लगाने की जरूरत है। जैसे ही लगाओगे सेंटेंस बिल्कुल मीनिंगफुल बन जाएगा। क्वेश्चंस इतने इजी थे कि कोई सवाल ही नहीं था उनको जवाब ना करने का। There was no possibility of not answering them, है ना। इस तरह से नोट लगाते ही मीनिंग निकल आएगा।
अब इसके प्रैक्टिस करवा देता हूँ एक दो sentence से और प्रैक्टिकली आपको sentence मिलेगा इस तरह का एग्जाम में। Einstein was too smart to discover the theory of relativity. Einstein इतना स्मार्ट था जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है उसको डिस्कवर नहीं कर पाया। आप इस sentence को सबसे पहले ब्रेक करें सो that वाली स्ट्रक्चर में। पहले देख लेना टू टू में कोई एरर ना हो, वो स्ट्रक्चर तो आपकी बिल्कुल सेट बैठ रही है, है ना। अब इसको आप ब्रेक कर दो सो that वाली स्ट्रक्चर में। Einstein was so smart that he was not able to discover the theory of relativity. आप जैसे ही ब्रेक करोगे आपके पास मीनिंग निकल आएगा उल्टा सा। आइंस्टीन इतना स्मार्ट था कि वो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को डिस्कवर नहीं कर पाया। अरे भाई इतना स्मार्ट था, इतना आपको लगता है वो इंटेलिजेंट था, तो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को तो डिस्कवर करेगा ना वो। और अगर आपको लगता है वो नहीं कर पाया तो उसको स्मार्ट क्यों बोल रहे हो आप? उसको डम बोलो ना, आप उसको जो ऐसा कुछ बताओ जो वो नहीं कर पाया। समझ रहे हो मेरी बात को? Sentence मीनिंगफुली गलत है। अब क्या इलाज है इसका? यहाँ से नोट निकलेगा तभी ये sentence बिल्कुल सही बनेगा। Einstein was so smart that he was able to discover the theory of relativity. यहाँ से तो निकाल दिया, लेकिन यहाँ पे भी चेंज करना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ से नेगेटिव से पॉजिटिव बनाते हो, ऊपर वाले को पॉजिटिव से नेगेटिव बनाना पड़ता है। अब इस टू से पहले, इस टू से पहले आप यहाँ पे नोट को लगा दें। Einstein was too smart not to discover the theory of relativity. पूरा वॉक थ्रू बता रहा हूँ मैं आपको एग्जाम में कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अ, अब आप देखेंगे आगे धीमे धीमे करके क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट होंगे। अगला क्वेश्चन देखने से पहले एक छोटी सी चीज़ को ऐड करूंगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर एग्जाम के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये सत्रह हज़ार मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए और थ्री नाइन्टी नाइन में टू ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें जब आप बाय करें ना तो Y E T ten coupon code लगा लेना, टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन में ना आपको तीन मैं छोटे छोटे फॉर्मूला बता देता हूँ। तीन स्ट्रक्चर है हमारे पास। पहली है नथिंग एल्स, इसके साथ में बट आता है। दूसरी है नथिंग लेस, इसके साथ में then आता है। तीसरी है नो अदर, इसके साथ में then आता है। आप बोलोगे सर ये तो रट्टा मारने वाली बात हो गई, बिल्कुल सही बात है, लेकिन इस स्ट्रक्चर को याद रखा जा सकता है रट्टा मारे बिना भी। कैसे? आपने लेस देन वाला Phrase तो सुना होगा इंग्लिश में, लेस देन वाला Phrase सुना होगा ना, we have less than four K G of sugar left, हमारे पास चार किलो से कम शुगर रह गई है, सुनते हो ना लेस देन। तो ये लेस देन तो वही है कंपैरेटिव डिग्री और साथ में हमने then को लगाया हुआ है। तो नथिंग लेस जो है ना वो अपने बाद में then को लेगा, कभी बट को नहीं लेगा। लेस देन से इसको याद रखें। और आपने एक इंग्लिश में स्ट्रक्चर सुनी होगी other than, there is no other than me, there was no other than me in the classroom, classroom में मेरे अलावा कोई भी नहीं था, समझ रहे हो ना। तो अदर देन भी आपको ये स्ट्रक्चर अच्छे से याद होनी चाहिए अगर आप रीडिंग करते हो। बस यहाँ से आप इनको पकड़ लो, इन दोनों के बाद में then और नथिंग एल्स के बाद में बट। अब यूज करके दिखा देता हूँ।
Factory workers have demanded nothing else but या then a wage increase. Factory workers ने डिमांड किया है किसी भी चीज़ को नहीं सिवा एक वेज इंक्रीज के। वो बोलते हैं सिर्फ हमारी मजदूरी को बढ़ा दो और इसके अलावा हमें कुछ नहीं चाहिए, नथिंग एल्स। तो नथिंग एल्स के बाद मेरे भाई देन नहीं आता है, बट आता है। याद रखना पड़ेगा थोड़ा सा आपको, देन को काटें और बट को यूज़ करें, है ना। अगले सेंटेंस में factory workers have demanded nothing less या बट या देन अ वेज इंक्रीज। यहाँ पे इन्होंने वेज इंक्रीज के अलावा कुछ नहीं मांगा था और यहाँ ये बोल रहे हैं वेज इंक्रीज से कम हमें कुछ नहीं चाहिए। पहले तो वेज इंक्रीज करके ही दो, इससे कम तो मानेंगे ही नहीं, इसके बाद बताएँगे आपको और क्या चाहिए, है ना। इससे कम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। नथिंग एल्स नहीं, नथिंग लेस। लेस के बाद में आता है देन, यहाँ पे लगाएँगे देन को। और तीसरा देख लो, factory workers have no other demand but या then a wage increase. Factory workers की और कोई डिमांड नहीं है सिवाय एक वेज इंक्रीज के। ये पहला और तीसरा सेंटेंस एक दूसरे के सिनोनिम बनेंगे, एक जैसा मीनिंग रखेंगे, लेकिन आपने देख लिया है नो अदर के बाद में, नो अदर के बाद में आएगा तो आएगा सिर्फ देन. तो ये स्ट्रक्चर्स ही हैं तीन, आपको दिमाग में रखनी पड़ेंगी। लेस देन और अदर देन से मैंने इनको याद किया हुआ है, आप भी करके रख सकते हो। जिसके बाद में ये दोनों ना बैठे वहाँ पे बट आएगा और आपको है ना नेचुरली आपको पता लगना चाहिए नथिंग एल्स के बाद में बट आना चाहिए। आ जाओ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। अ, तीन क्वेश्चन आपके सामने रखे हैं। Mars is so big as the earth is. Mars उतना ही बड़ा है, मंगल उतना ही बड़ा है जितनी की अर्थ है, जितना की ज़मीन है। समझ गए? स्ट्रक्चर आप जानते होंगे, बहुत ही सिंपल सी स्ट्रक्चर है, इसको हम बोलते हैं सिमली। एज प्लस में एडजेक्टिव या एडवर्ब और फिर से अगेन एज, दो चीज़ों को कंपेयर करवाती है, एक चीज़ इसके पहले होगी, दूसरी चीज़ इसके बाद में होगी। तो यहाँ पे भी वही काम करना है। ये सो बिग जो है ना, सो बिग, ये गलत स्ट्रक्चर बन गई, तो हम क्या करेंगे, इस सो को निकाल देंगे और इसकी जगह पे एज लिख देंगे ताकि एज बिग एज नाम की सिमिली हमारे पास बन जाए। अब ध्यान से देखना, ये सिमिली क्या कर रही है, मार्स को और अर्थ को कंपेयर कर रही है आपस में। अब इस सिमिली की एक और स्ट्रक्चर मैं आपको बताता हूँ जो आप कम देखोगे लेकिन बहुत एडवांस स्ट्रक्चर है। आप इस सेंटेंस को ऐसा भी लिख सकते हो, Mars is as big a planet as the earth is. अब आप पूछोगे बीच में क्या आया, ये वो चीज़ आई है जिसकी बिना पे दोनों को कंपेयर किया जा रहा है। समझ रहे हो, मार्स और अर्थ का जो कंपैरिजन हो रहा है ना, यहाँ पे किस बिना पे हो रहा है, किस बेसिस पे हो रहा है, इनके ग्रहों के होने के बेसिस पे। ये दोनों इतने ही बड़े ग्रह हैं, बराबर के जो है इनकी आकार है, यही हम यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं। तो जिस चीज़ पे, जिस बिना पे आप कंपेयर करोगे, आप एज बिग एज के बीच में आप उसको लगा सकते हो एज अ नाउन। तो as big a planet as the earth is, sentence में नो एरर है। इस सेंटेंस पे आप जो है कहीं भी मिले तो इसका मतलब समझ जाना, समझ गए ना। सिमिली की एडवांस स्ट्रक्चर बता रहा हूं मैं, यहाँ पे प्लेनेट बीच में ना भी रखा हो तो भी सेंटेंस सही है, लेकिन अगर बीच में रख दिया गया है तो हम सिमिली को जिस बिना पे कंपेयर कर रहे हैं वो आपको बीच में पता लग जानी, लग जाएगी। अब अगला सेंटेंस देखो, Mars is as big if not bigger than earth is. Mars उतना ही बड़ा है अगर ज़्यादा बड़ा नहीं है अर्थ से। मान लो अर्थ का आकार है 100 मीटर स्क्वायर या 100 वॉल्यूम निकालना है ना, मान लो अर्थ का जो आकार है, अर्थ का जो साइज है 100 वॉल्यूम, 100 मीटर क्यूब है ना, और मार्स का भी है हंड्रेड जो है मीटर क्यूब। मैं बोल रहा हूँ मार्स और अर्थ जो है ना, अगर मार्स अर्थ से बड़ा ना हो तो ठीक है, लेकिन उसके जितना तो बड़ा है ही, तो सौ तो कम से कम है ही मार्स भी, हो सकता है एक सौ एक ना हो। इस सेंटेंस का ये मीनिंग है, समझ गए। अब ध्यान क्या देना है, यहाँ पे हमने दो दो चीज़ें यूज़ की हुई हैं, दो दो कंजंक्शन। पहले तो सिंगली यूज़ की हुई है और दूसरा हमने देन लगाया हुआ है, इफ नॉट बिगर देन. ये सेंटेंस ऐसा है, Mars is as big as earth is if the Mars is not bigger than the earth. समझ रहे हो? इस तरह से दो दो स्ट्रक्चर्स को हमने कंपेयर किया हुआ है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। एज बिग के बाद का एज हमने यहाँ पे ओमिट किया हुआ है, उस एज को आप लगा करके आए। एक्सक्लूसिव स्ट्रक्चर है, ध्यान रखना। जब भी ऐसा आपको मिल जाए एज बिग और बाद में एज को निकाल रखा हो और फिर लिखा हो इफ नॉट बिगर देन, है ना, उतना तो है ही अगर ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो उस केस में एज बिग एज को पूरे को लिख के आना है, स्ट्रक्चर को बीच में बीच में मत छोड़ाना है ना, एज बिग लिख करके ये वाला एज छोड़ाओ कहीं, समझ गए। चलो आ जाओ नेक्स्ट फॉर्मूला पे, अनटिल और अनलेस का। इसमें 80% स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, कब अनटिल लगेगा कब अनलेस लगेगा, ध्यान से समझेंगे। देखो अनटिल का मतलब होता है, पहले अनलेस देख लो, इसमें बताई जाती है कंडीशन, और अनटिल का मतलब होता है टाइमिंग। ये तो आपने किताबों में पढ़ा होगा, वही मैं बता रहा हूँ जो किताबों में से आप पढ़ते हो। अब प्रैक्टिकली समझो इनका मीनिंग क्या है। अनटिल का मतलब है अगर ये कंडीशन ना पूरी हो तो, हिंदी में बता रहा हूँ, अगर ये कंडीशन पूरी ना हो तो। और अनलेस कहाँ लगाना है, जहाँ पे ये मीनिंग चाहिए हो, जब तक ये काम ना हो, और वो काम का होना श्योर शॉट है बोलने वाले के हिसाब से, समझ रहे हो। सूरज है वो तो उगेगा ही कल, तूफान है वो तो एक दिन थमना ही वाला है, पानी है एक दिन तो वो जो है भाप बन के उड़ने ही वाला है, समझ रहे हो। आग है एक दिन तो वो बुझने ही वाली है। हर वो चीज़ जो आपको देखते ही पता है कि एक ना एक दिन होगी होगी, वहाँ पे अनटिल का यूज़ करें। और मीनिंग चाहिए हो जब तक ये काम ना हो, ये वाला काम है ना जो श्योर शॉट हो, तो वहाँ पे अनटिल। और अगर कोई कंडीशन चाहिए हो जनरल सी, किसी टाइम ड्यूरेशन की बात ना हो, उस केस में अनलेस को। अब थोड़ा प्रैक्टिकली देख लेते हैं, इन दोनों से एक रूल और जुड़ा हुआ है, इनके बाद में कभी भी नोट नहीं आता। अनटिल और अनलेस जहाँ लग गया उसके आने वाले Clause में नोट ऑलरेडी आप लगा चुके हो, अनटिल और अनलेस के बीच में नोट लगा हुआ है, है ना, बाद में नोट लगाने की जरूरत नहीं है। ध्यान से देखो इस सेंटेंस को, this boat will sink until या unless we don't repair it. ये नाव डूब जाएगी अगर इसकी रिपेयरिंग हम ना करें, तो इस नाव को सही कर लो, रिपेयर कर लो, नहीं तो ये डूबने ही वाली है, ये बात पक्का है, समझ गए। सबसे पहला काम अनटिल अनलेस के बाद का नोट निकालना है। इस नोट को तो आप पेपर में निकाल के ही आओगे, सेंटेंस को अफर्मेटिव बनाओगे क्योंकि नोट इसमें ऑलरेडी आ चुका है। अच्छा दूसरा काम क्या, अब इन दोनों में से एक को चूज करना है, अनटिल लगाएं या अनलेस लगाएं। मुझे बताओ आप यहाँ पे कहना क्या चाह रहे हो, ये नाव डूब जाएगी अगर इसकी रिपेयरिंग ना हो, या ये नाव डूब जाएगी जब तक इसकी रिपेयरिंग ना हो।
भाई जब तक का क्या कनेक्शन है यहाँ पे? इसकी रिपेयरिंग होना कोई श्योर काम भी नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात को? आप कह रहे हो अगर इसकी रिपेयरिंग नहीं हुई ना, इस नाव को आपने सही नहीं किया, मरम्मत नहीं की तो डूब जाएगी। अगर वाला मीनिंग चाहिए, जब तक वाला मीनिंग नहीं चाहिए। इस केस में अनटिल आ ही नहीं सकता मेरे भाई, यहाँ पे आप लगाओगे अनलेस। थोड़ा आइडिया आपको लग रहा होगा कब किसको यूज़ करना है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इसी को एडवांस बनाता हूँ मैं। इस क्वेश्चन को देखो ध्यान से। Ambitions are never over until या unless we don't die. Ambitions कभी भी ओवर नहीं होते हैं, एम्बिशंस कभी भी वो जो है ख़त्म नहीं होते हैं। एम्बिशंस का मतलब होता है इच्छाएं या महत्वाकांक्षाएं, तब तक ख़त्म नहीं होती है जब तक हम मर ना जाएं। तो इंसान जब तक जिएगा ना तब तक उसके अंदर इच्छाएं और महत्वाकांक्षा रहेंगी। मरने के बाद ही आप बोल सकते हो इसकी कोई इच्छा जो है आज की डेट में नहीं है। सबसे पहला काम यहाँ से इस डोंट को निकालना है, चाहे तो अनटिल आए चाहे तो अनलेस आओ, हमें कोई मतलब नहीं है इस चीज़ से। इस नोट का यहाँ कोई काम नहीं है, इतना हमें पता है। अब चेक करेंगे दोनों में से क्या लगेगा। मुझे बताओ, जब तक इंसान ना मरे तब तक एम्बिशंस पूरे नहीं होते हैं, या फिर अगर इंसान ना मरे तब तक एम्बिशंस पूरे नहीं होते हैं। दो बातें अलग अलग मैं आपसे बोल रहा हूँ। अगर इंसान मरे नहीं ना, अगर इंसान अमर रहे, हमेशा हंसता रहे, खेलता रहे, कूदता रहे, तो उसकी इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं होंगी। बात ये भी ठीक है। और मैं आपको दूसरा दूसरा सेंटेंस क्या बोल रहा हूँ, जब तक इंसान मर ना जाए, जब तक जो है इंसान दफना ना दिया जाए, तब तक उसकी इच्छाएं जो है हमेशा जिंदा रहेंगी। ये दूसरा वाला है ना, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा इस केस में। और यहाँ पे आपको एक हिंट भी मिल गई, इंसान के डाई करने का काम श्योर है, होने ही वाला है। अगर आपको जब तक वाला मीनिंग मिल जाए और आपको श्योर शॉर्ट कोई चीज़ मिल जाए, सूरज का उगना, इंसान का मरना, आग का बुझना, तूफान का थमना, समझ गए ना मेरी बात को, उस केस में आप यूज़ करते हैं किसको, अनटिल को। अब आइडिया आपको लग रहा होगा कैसे लगाना है अनटिल, कैसे लगाना है अनलेस को। एक दो सेंटेंस और करवाऊंगा, आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए अच्छे से। लास्ट में क्विज में इसी क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है ना, ऐसे ही क्वेश्चन बने हुए हैं। डोंट कॉल मी अनलेस या until it's a real emergency. मुझे फ़ोन मत करना, मुझे फ़ोन मत करना अगर या जब तक इमरजेंसी ना हो। डोंट कॉल मी अनटिल या अनलेस इट्स अ इमरजेंसी. मुझे कॉल मत करना अगर या जब तक इमरजेंसी ना हो। इस केस में दोनों सही बैठेंगे भाई, जब तक इमरजेंसी ना हो तब तक मुझे कॉल मत करना, और अगर इमरजेंसी ना हो तब भी मुझे कॉल मत करना। आप यहाँ पे जो है ना चूज़ कर सकते हो, चाहे तो अनटिल को चाहे अनलेस को, लेकिन आप प्रीफर करेंगे अनलेस को इस केस में। और ऐसे केसेस में आपको अक्सर देखने को मिलेगा अनलेस एंड अनटिल। ध्यान से समझें, प्रीफर होगा अनलेस, अनटिल भी गलत नहीं होगा अगर यहाँ पे लगाया जाए तो। और अनलेस एंड अनटिल जो है ये मोस्ट प्रेफरेबल चॉइस होनी चाहिए आपकी, क्योंकि इसमें दोनों ही आ गए हैं, है ना। ध्यान एक ही चीज़ को देना, पहले अनलेस को लिखें फिर अनटिल को लिखें। ये Phrase ऐसा ही होता है अनलेस एंड अनटिल। बहुत लोग इसको लिखते हैं अनटिल एंड अनलेस, वो वाला गलत हो जाएगा। अनलेस एंड अनटिल को यूज़ करें, अनटिल और अनलेस को कभी भी ना लिखें। समझ गए इस केस में? प्रीफर अगर आप करेंगे, आप फिर भी करना चाहेंगे अनलेस को ही, क्योंकि रियल इमरजेंसी जो है, इमरजेंसी का होने का काम शॉर्ट शॉर्ट नहीं है।
मान लो यहाँ पे सूरज उगने की बात होती तो ये श्योर काम हो जाता, फिर अनलेस आने का कोई चांस ही नहीं था, अनटिल ही आना था। समझ रहे हो ना? तो इस श्योर होने वाली घटना की तरफ ध्यान रखना। अगर घटना श्योर हो तो सिर्फ और सिर्फ अनटिल आएगा, नहीं तो अनलेस आएगा। और सेंटेंस बना लो एक आधा। चलो, avoid touching the wall unless until the paint is completely dry. Walls को टच करना अवॉइड करें, दीवारों को छूना जो है ना छुएं जब तक पेंट जो है पूरी तरह ड्राई नहीं हो जाता। देखो जब तक ये काम ना हो, जब तक पेंट ड्राई ना हो, ये काम आप समझ गए तो अनटिल से ही होता है। दूसरी चीज़, पेंट को अगर आपने लगाया है तो वो ड्राई होगा ही होगा। अगर आपने कहीं कोई पेंट वेंट किया है ना तो ये एक शाश्वत सत्य है, नेचुरल फिनोमिनन है पेंट का ड्राई होना। सूरज का उगना, पेंट का ड्राई होना, तूफान का थमना, बार बार बोल रहा हूँ मैं, ऐसी घटनाओं के अंदर जब आपको शॉर्ट शॉर्ट दिखे और जब तक वाला मीनिंग आ रहा हो, उस केस में यूज़ करें अनटिल को। Avoid touching the wall until until the paint is completely dry. यहाँ पे अनलेस लगाना गलत हो जाएगा, अनलेस ना लगा के आए, समझ गए ना? तो ये वाला फॉर्मूला याद रखना है। इसके बाद अनटिल और अनलेस में एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए किसी को भी। चलो आगे बढ़ते हैं। किताबों में नहीं मिलेगा भाई ये, एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कई किताबों को पढ़ने के बाद जो है उनको मिक्स करके बता रहा हूँ, आप कहाँ पे कभी भी गलती नहीं खाएंगे इस फॉर्मूला में। जो अपने लास्ट कॉन्सेप्ट पे, थोड़ा सा लंबा कॉन्सेप्ट है, लेकिन इससे पंद्रह कंजंक्शन आपकी क्लियर हो जाएंगी। दस से बारह कंजंक्शन कम से कम आप सीखोगे, मन से सीखना है इसको। सबसे लास्ट में करवाता हूँ, मेगा रूल है। देखो कभी कभी आपको ऐसी स्टेट मिलेगी जिसमें दो एक्शन होंगे, ऐसे सेंटेंस मिलेंगे। जैसे एक आदमी था, मोटा आदमी, उसने एक्सरसाइज की और वो स्लिम हो गया। फर्स्ट एक्शन है यहाँ पे एक्सरसाइज करना, सेकंड एक्शन है उसका स्लिम होना, और ये दोनों जो एक्शन है एक दूसरे से अग्री भी कर रहे हैं। भाई आदमी जब एक्सरसाइज करता है तो वो पतला हो जाता है, अग्रीमेंट भी है दोनों एक्शंस में। पहला मिलेगा कंडीशन आपको ये। अब देखो सेकंड कंडीशन, फर्स्ट एक्शन और सेकंड एक्शन तो होगा लेकिन आपस में अग्री नहीं करेगा। एक मोटा आदमी था, उसने एक्सरसाइज की और वो मोटा का मोटा ही रहा या और ज़्यादा मोटा हो गया है। तो यहाँ भी दो एक्शन होने वाले, फर्स्ट एक्शन है एक्सरसाइज करना, दूसरा एक्शन है और मोटा हो जाना। दोनों एक्शन एक दूसरे के बाद में आ रहे हैं, पहला दूसरे के, लेकिन एक दूसरे से अग्री नहीं कर रहे। तो इस तरह के जो सेंटेंस है ना उस पर दस कंजंक्शन लगती हैं। आपको बता देता हूँ कैसे लगेंगी। देखो ये फर्स्ट टाइप के जो सेंटेंस का मैं आपको पूरा इक्वेशन बता रहा हूँ जिसमें दोनों एक्शन एक दूसरे से अग्री कर रहे हैं। तो फर्स्ट एक्शन से पहले आपको ये वाली कंजंक्शन चाहिए होती है सारी की सारी, सिंस, because, as या फॉर। ये क्या करती हैं, क्योंकि की बात करती हैं, क्योंकि ऐसा हुआ, क्योंकि ये आदमी ने एक्सरसाइज की इसलिए वो स्लिम हुआ। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे? इस तरह के सेंटेंस जिसमें पहला और एक्शन दूसरा एक्शन दूसरे से अग्री करें, कोई भी कॉन्ट्रास्ट ना हो, इस केस में फर्स्ट एक्शन से पहले अगर कोई कंजंक्शन आएगी तो इन चारों में से एक कंजंक्शन आएगी, उसका मीनिंग होगा हिंदी में क्योंकि।
अच्छा, इन्हीं तरह के सेंटेंस में सेकंड एक्शन से पहले अगर कोई कंजंक्शन की जगह दी हो आपको, तो आपको चूज करना है सो, देयरफॉर या हेंस। ये आदमी ने एक्सरसाइज की इसलिए सो, देयरफॉर या हेंस ये आदमी पतला हुआ, समझ रहे हो ना। तो इस तरह के सेंटेंस में फर्स्ट एक्शन से पहले ये कंजंक्शन क्योंकि का काम करेंगी, सेकंड एक्शन से पहले ये वाली कंजंक्शन इसलिए काम करेंगी। और इस तरह के सेंटेंस देखो, इसमें फर्स्ट एक्शन से पहले आपको कॉन्ट्रास्ट वाली कंजंक्शन चाहिए, क्योंकि उस आदमी ने, देखो वाइल का मतलब होता है हालांकि, है ना, हालांकि, हालांकि उस आदमी ने एक्सरसाइज की थी लेकिन फिर भी वो मोटा हो गया, समझ रहे हो ना। तो वाइल, ऑल्दो, दो, इस तरह के कॉन्ट्रास्टिंग एक्शन वाले सेंटेंस में फर्स्ट एक्शन से पहले आते हैं। और सेकंड एक्शन से पहले हमारे पास यहाँ पे आता है बट, स्टिल या येट, इसका मतलब होता है फिर भी। बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। इन कंजंक्शन का मीनिंग आप हल्का फुल्का जानते हो। यहाँ पे एक फॉर्मूला के जरिए बता रहा हूँ कौन सी कंजंक्शन आपको कब यूज़ करनी है। बहुत एडवांस कॉन्सेप्ट है। अगर फर्स्ट एक्शन से पहले यूज़ करनी हो, दोनों एक्शन अग्री कर रहे हो तो इन चारों में से एक, और मतलब होगा क्योंकि, क्योंकि ये मोटे ने एक्सरसाइज की थी इसलिए पतला हो गया। और यहाँ पे आएगा हालांकि इस मोटे ने एक्सरसाइज की थी फिर भी पतला नहीं हुआ। सिर्फ एक्शन देखना है, दोनों एक दूसरे से अग्री कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और रिजल्ट की बात हो, अगर एक्शन एग्री कर रहे हो तो बोल दो इसलिए वो आदमी पतला हुआ, सो देयरफॉर या हेंस, या फिर भी वो आदमी पतला नहीं हुआ बट स्टिल या yet he is still fat. समझ गए ना। तो ये 8 10 12 Conjunctions है, इस तरह से आपको यूज़ करनी है। अब सेंटेंस बना रहा हूँ और ये चार्ट को मैंने यहाँ कोने पे रख दिया है। आपको सेंटेंस दिखेंगे, फर्स्ट एक्शन और सेकंड एक्शन को आपको डिटरमिन करना है। जैसे ही आप डिटरमिन करोगे अपने आप इन चारों छहों में से कंजंक्शन एक निकल करके आ जाएगी। सेंटेंस सुनो, the Titanic sank, the Titanic sank. अब देखो यहाँ पे कुछ भी लगाओगे आप एक कंजंक्शन को, it hit a huge iceberg. Titanic डूब गया और इसने एक बड़े से आइसबर्ग को हिट किया, एक बहुत से बड़े से जो है, जो है बर्फ की सिल्ली को इसने हिट किया। देखो मुझे बताओ, टाइटैनिक डूबा पहले या टाइटैनिक ने बर्फ की सिल्ली से टकराया पहले? भाई ये टाइटैनिक है, टाइटैनिक जो है एक शिप का नाम है, ये बर्फ की सिल्ली है, इस सिल्ली से टकराया और टकरा के डूब गया। फर्स्ट एक्शन क्या है? हिट करने का आइसबर्ग से। आपको ये आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट एक्शन है इट हिट अ आइसबर्ग, और सेकंड एक्शन क्या है? टाइटैनिक डूब गया, द टाइटैनिक सैंक। अब मुझे बताओ, आपको जो कंजंक्शन चाहिए, आपको जो कंजंक्शन चाहिए वो किसके पहले चाहिए? फर्स्ट एक्शन के पहले चाहिए, सेकंड एक्शन के पहले चाहिए? देखो ये it hit a huge iceberg, ये है क्या? First action. फर्स्ट एक्शन से पहले अगर दोनों के दोनों अग्री कर रहे हैं तब तो आप लगाओगे बिकॉज को, एज को, सिंस को, फॉर को। और अगर के अगर दोनों अग्री नहीं कर रहे हैं तो आप लगाओगे वाइल को, ऑल्दो को या दो को। फॉर्मूला वही चल रहा है अपना, है ना। अब मुझे बताओ, अगर शिप बर्फ की सिल्ली से टकराएगा और डूब जाएगा, क्या ये एक्शन अग्री करते हैं? बिल्कुल अग्री करते हैं भाई। बर्फ की सिल्ली से टकराना और डूबना तो बिल्कुल अग्री करने वाला काम है शिप के लिए। अगर ये अग्री कर रहे हैं तो आप यहाँ पे यूज करने वाले हो बिकॉज को।
समझ गए? बस इस फॉर्मूला से हमें चलना है। आपको एक्शन आइडेंटिफाई कर लेना है, फर्स्ट कौन सा, सेकंड कौन सा है। फिर आपको आइडेंटिफाई करना है कंजंक्शन किससे पहले आ रही है। कंजंक्शन आ रही है यहाँ पे फर्स्ट वाले से पहले। फिर आपको देख लेना है दोनों अग्री कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अग्री कर रहे हैं तो आप ऊपर वाले में से फर्स्ट वाला ले लोगे, बिकॉज, सिंस, एज या फोर को। अगर ये अग्री ना कर रहे होते तो मैं नीचे वालों में से फर्स्ट वाला ले लेता, वाइल, ऑल दो या दो को। अब आपका सवाल आएगा सर इन चारों में से किसको लगाएं, बिकॉज भी है, सिंस भी है, एज भी है, फॉर भी है। इसका एक बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। ये एक आप ना ऑर्डर को ध्यान रखें, बिकॉज, सिंस और एज, ये ये जो है ना डिक्रीजिंग ऑर्डर में जाते हैं। जब किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा आपको डायरेक्ट कारण बताना हो, डायरेक्ट रीज़न बताना हो, जैसे टाइटेनिक के डूबने का डायरेक्ट रीज़न है, यहाँ पे लोग जो है ये जो शिप जो है बड़े से बर्फ़ के जो है चट्टान से जाके टकराया, आइसबर्ग से। सीधा सा अगर मेजर रीज़न बताना हो किसी चीज़ का तो बिकॉज को यूज़ करें। अगर आपका मेजर रीज़न बहुत ज़्यादा मेजर ना लगे आपको तो सिंस को यूज़ करें। और अगर आपको लगे कि आपका रीज़न बिल्कुल भी मेजर नहीं है, कोई माइनर रीज़न है, तब आप एज को लगाएं। इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, ये सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए तीन कंजंक्शन बनी हुई हैं। तीनों का मीनिंग एक ही है, क्योंकि बस ध्यान रखना है तीनों की इंटेंसिटी में फ़र्क है, नीचे वाले ऑर्डर में जा रहे हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में। अब आपका सवाल आएगा सर इस फोर का क्या करना है, चौथी का तो आपने बताया नहीं। देखो फोर है coordinating conjunction. Coordinating conjunction का एक कहानी होती है इनके, इनसे पहले जितनी भी coordinating conjunction नया Clause बनाती हैं अपने पहले कॉमा जरूर लेती हैं। अगर इस सेंटेंस में फोर लगेगा तो सैंक के बाद में फोर से पहले इन्होंने कॉमा दिया होगा, समझ गए ना। coordinating conjunction जैसे जितनी भी हैं, फैन बॉयज है ना, फैन बॉयज फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है, तो सारी की सारी कोऑर्डिनेटिंग जो कंजंक्शन है वो अपने पहले हमेशा कॉमा को लेंगी अगर वो एक Clause को दूसरे Clause से जोड़ रही हैं। अगर आपको यहाँ पे फोर लगाना हो सिंस, एज या बिकॉज के जगह पे, तो इस कॉमा को चेक करें, कॉमा आया तो यहाँ पे कुछ और नहीं आएगा और सिर्फ और सिर्फ आएगा फॉर। समझ गए? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यही फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे। लास्ट है अपने वीडियो के चार पांच क्वेश्चंस, मन से करना है इनको। The weather is very cold, यहाँ पे कंजंक्शन आएगी I am wearing a jacket today. मुझे बता दो पहला एक्शन और दूसरा एक्शन क्या है। पहला एक्शन होना चाहिए या तो वेदर कोल्ड है और इसलिए मैंने जैकेट पहनी है, जैकेट पहनी है, या फिर कुछ लोग यूं बोलते हैं सर मैंने आज जैकेट पहनी है इसलिए वेदर कोल्ड है। भाई पहले मौसम ठंडा होगा या तुम जैकेट पहनोगे? पहले मौसम ठंडा होगा। फर्स्ट एक्शन है वेदर इज कोल्ड, समझ गए ना। आपकी जैकेट पहनने से सर्दी नहीं आती, सर्दी आती है तब आप जैकेट पहनते हो, समझ गए ना। First action weather is cold, second action I am wearing a jacket. अब मुझे बताओ दोनों एक्शन में एग्रीमेंट है या नहीं? भाई ठंड आई और मैंने जैकेट पहनी, दोनों में एग्रीमेंट भी है। अगर ऐसा है तो ऊपर वाले में से इन दोनों में से एक को हमें चूज करना है। अब मुझे बता दो जहां पे कंजंक्शन रखी है उसके बाद में कौन सा एक्शन आ रहा है? उसके बाद में आ रहा है सेकंड एक्शन। सेकंड एक्शन आ रहा है तो मैं सेकंड एक्शन के पास वाली इन कंजंक्शन में से कोई भी ले सकता हूं। मैं यहां पे लिखूंगा the weather is very cold so I am wearing a jacket today.
बस ये चार्ट पकड़ लेना आपको, फॉर्मूला मैंने आपको दे दिया। अब यहाँ से आपने फॉर्मूला से निकाल लिया सो देयरफॉर या हैंस में से एक को लगाएंगे। अब सब, अब आपके दिमाग में सवाल आएगा सर सो की जगह देयरफॉर क्यों नहीं लगाया, हैंस क्यों नहीं लगाया, तो इसका मीनिंग समझ लो। देखो सो आएगा इनफॉर्मल कंडीशन में जब आप बोल रहे हो या आप कोई जो है इनफॉर्मल तरीके से लिखने की कोशिश कर रहे हो, कोई फॉर्मल लेटर नहीं लिख रहे हो। देयरफॉर आएगा जब आप फॉर्मल लिख रहे हो, जब आप किसी एप्लीकेशन को लिख रहे हो, किसी रिपोर्ट को लिख रहे हो, तब सो को यूज़ करने की बजाय आप यूज़ करेंगे किसको, देयरफॉर को। मीनिंग दोनों का सेम है। और हैंस तब आता है जब आप स्टेप बाय स्टेप किसी मैनर में किसी चीज़ को प्रूव करते हो। जैसे आप बुलाओ, बताओगे आज सुबह टेम्परेचर था 10 डिग्री, उसके बाद आईएमडी ने बोला, मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने कि आज बहुत ठंड पड़ने वाली है और अगले कई दिनों तक ठंड पड़ेगी। और फिर हमने देखा कि सर्दी जो जुकाम बहुत बढ़ रहा है आसपास के मोहल्लों में, हैंस इसलिए मैंने आज जैकेट को पहन लिया। समझ रहे हो ना, आप जनरली मैथमेटिक्स में हैंस नाम के वर्ड को यूज़ करते हो, hence proved. Step by step manner में जब किसी चीज़ का प्रूफ रखते हैं तब सो देयरफॉर की जगह हम हैंस को यूज़ करते हैं। मैं आपको मीनिंग भी बता रहा हूँ और इनका डिफरेंस भी बता रहा हूँ। पहले तो आपको ग्रुप चूज करना है और फिर उस ग्रुप में से देखना है सबसे ज़्यादा सूटेबल कंजंक्शन कौन सा है, इस केस में आनी चाहिए सो, देयरफॉर भी आ सकती है अगर ये ऑफिशियल कोई रिपोर्ट होती है ना, अगर हम कोई इनफॉर्मल फॉर्मल राइटिंग कर रहे होते। क्वेश्चन और बनाएंगे इस पर एक और, अ, ध्यान से समझें। The weather is very cold, I am not wearing a jacket today. The weather is very cold, I am not wearing a jacket today. पहला एक्शन है वेदर के कोल्ड होने का, दूसरा एक्शन है मेरे जैकेट को ना पहनने का। दोनों एक्शंस के बीच में कॉन्ट्रास्ट भी है, दोनों एक्शंस के बीच में डिसएग्रीमेंट भी है। अरे मौसम ठंडा है तो जैकेट पहनना। देखो दोनों में अगर आपके कॉन्ट्रास्ट आ गया तो आप सेकंड वाले जो है चार्ट को यूज़ करेंगे। अब आप मुझे बता दो जहाँ पे कंजंक्शन आई है उसके पहले उसके बाद में कौन सा एक्शन है, उसके बाद में वेदर के कोल्ड होने का यानी कि फर्स्ट एक्शन, तो आप चूज करेंगे इस सेकंड वाले में से फर्स्ट वाले को। समझ गए ना, फर्स्ट एक्शन से पहले इन चारों को यूज करना होता है। अब आप यहाँ पे चूज करना चाहेंगे while the weather is very cold I am not wearing a jacket today. Formula लगाना है, सही अपने ग्रुप को चूज करना है और उस ग्रुप में से सही कंजंक्शन को चूज करना है। अब आपके दिमाग में आएगा सर वाइल दो और ऑल दो तीनों ही हैं तो इनमें से कौन सा यूज करें। देखो वाइल तब यूज करें जब साइमल्टेनियस एक्शन हो रहा हो, वेदर अभी कोल्ड है और मैं अभी जो है जैकेट को नहीं पहन रहा हूँ। मान लो ऐसा होता वेदर रात को बड़ा ठंडा था लेकिन फिर भी मैं अभी जैकेट नहीं पहन रहा हूँ। भाई वेदर रात में ठंडा था और तू अभी जैकेट नहीं पहन रहा है, हालांकि पहननी चाहिए, रात में वेदर ठंडा था है ना, सुबह भी हो सकता है, लेकिन उस केस में वाइल ना लगा के आप यूज़ करें ऑल्दो को, क्योंकि जब वेदर ठंडा था और आपका जो जैकेट पहनने की ज़रूरत थी दोनों साइमल्टेनियस नहीं थे। अब इस केस में दोनों साइमल्टेनियस है, अभी वेदर ठंडा है और अभी मैं जैकेट नहीं पहन रहा हूँ, आप वाइल को यूज़ करें। साइमल्टेनियस एक्शन कंट्रास्ट को दिखाने के लिए वाइल को यूज़ करते हैं, अदरवाइज आप ऑल्दो, दो या इवन दो को यूज़ करें। ऑल्दो को फॉर्मल में बिल्कुल लेटर वेटर को रिपोर्ट लिख रहे हो वहाँ पे, दो को इनफॉर्मल में बोलने में, और इवन दो को फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों में, लेकिन बहुत एम्फेसिस डाल के। वेदर माइनस सत्तर डिग्री पे है तब भी मैं जैकेट नहीं पहन रहा है ना, इस तरीके की बात हो, बहुत एम्फेसिस डालना हो तब आप यूज़ करें even though the weather is very cold.
चलिए एक क्वेश्चन और करने वाले हैं। The weather is very cold, I am not wearing a jacket today. The weather is very cold, I am not wearing a jacket today. भाई पहला काम है वेदर के कोल्ड होने का, दूसरा काम है मेरे जैकेट ना पहनने का। दोनों में अग्रीमेंट हो नहीं रहा, और यहाँ पे अग्रीमेंट ना होने के बावजूद कंजंक्शन के बाद रखा हुआ है सेकंड वाला एक्शन। तो सेकंड एक्शन से पहले हम लगाते हैं बट स्टिल या येट को। तो मैं लिखूंगा weather is very cold but I am not wearing a jacket today. अब बात आई सारी कि बट स्टिल और वेट में क्या फ़र्क है। तो भाई बट होता है इनफॉर्मल, बोलने में आता है, लिखने में कम आता है। स्टिल को आप कभी भी कंजंक्शन की तरह यूज़ ना करें, स्टिल कंजंक्शन होती नहीं है, स्टिल एक एडवर्ब होती है, है ना, ये आपकी जिद को बताती है। इतना होने के बावजूद मैं ऐसा हूँ, still I am this way. Still अगर यूज़ होगा तो उससे पहले या तो बट आ रहा होगा या पहले वाले Clause से पहले ऑल्दो आ रहा होगा। Although the weather is very cold, still I am not wearing a jacket today, या the weather is very cold but still I am not wearing a jacket today. तो स्टिल का तो अकेले आने का कोई कनेक्शन है ही नहीं, ये तो होती है एक एडवर्ब। और तीसरा जो बचा वो बचा येट। येट को ध्यान रखें, फॉर्मल में यूज़ करना है। कोई किताब लिख रहे हो, कोई ब्लॉग लिख रहे हो, कोई व्लॉग लिख रहे हो, कोई राइटिंग कर रहे हो, कोई रिपोर्ट लिख रहे हो, एप्लीकेशन लिख रहे हो, तो यहाँ पे यूज़ करना है येट को। और अगर बोल रहे हो किसी से या छोटी मोटी कुछ लिखाई राइटिंग कर रहे हो, वहाँ पे यूज़ करें बट को। इनफॉर्मल में बट, फॉर्मल में येट। आई थिंक समझ गए होंगे। बहुत डिटेल में जा रहा हूँ मैं, इसलिए जा रहा हूँ, क्वेश्चन एक भी गलत नहीं होना चाहिए। और ये पूरा कंटेंट 15 घंटे का कंटेंट है ऑफलाइन क्लास में जब टीचर आपको पढ़ाता है। मैं आपको फॉर्मूलाज दे रहा हूँ, आप खुद से फिगर आउट करो, याद आपको कुछ भी ना रखना पड़े। ये फॉर्मूला इस चार्ट को आप देखो और खुद से बता दो कहाँ पे किसको लगाना है। वैसे तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म कर देता क्विज को सॉल्व करवा के, लेकिन एक काम करते हैं, एक कॉन्सेप्ट इसमें छोटा सा और बाकी है, इसी का एडवांस फॉर्म है ये जो आपने सीखा है ना, तो कोशिश कर लेते हैं इसी वीडियो में डाल देता हूँ अगर आपको ओवरलोड ना हो रहा हो तो। जिसकी डोज ज़्यादा हो गई हो एक ब्रेक ले लेना, मैंने भी एक ब्रेक ले लिया है। अब देख लो लास्ट एडवांस कॉन्सेप्ट है। ये क्वेश्चन ऐसे हैं, मुझे लगता है आप में से 90% लोग नहीं बता पाओगे इसमें करना क्या है। फॉर्मूला आपके सामने है, लेकिन यहाँ ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, कोशिश करो। Many students found this exam too difficult to crack. ये टू टू वाली स्ट्रक्चर आपको याद है, है ना, टू डिफिकल्ट टू क्रैक। बाहर बारिश हो रही है, बिजली की आवाज़ होगी, है ना। तो many students found this exam too difficult to crack. अब यहाँ पे लगेगी conjunction, they had prepared very hard for it. इसके दो तरह के मीनिंग निकलेंगे। पहला क्या, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एग्जाम को बहुत ज़्यादा मुश्किल पाया था, ये हो गया फर्स्ट एक्शन। और दूसरा, मुश्किल पाने की वजह से उन्होंने बहुत हार्ड प्रिपेयर किया था, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से प्रिपेयर किया था, ये हो गया सेकंड एक्शन। फर्स्ट एक्शन हो गया एग्जाम को मुश्किल पाया जाना और इसके लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना। दूसरा, कुछ स्टूडेंट क्या बोलेंगे, कुछ स्टूडेंट ऐसा बोलेंगे बहुत सारे स्टूडेंट ने बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया था फिर भी उन्होंने इस एग्जाम को मुश्किल पाया। समझ रहे हो? इसमें आपको कंफ्यूजन लगेगी कौन सा एक्शन पहले हुआ है। स्टूडेंट को एग्जाम मुश्किल लगा इसलिए उसने बहुत तैयारी की थी, उसने प्रीवियस ईयर पेपर को देख लिया और फिर लगा कि मुझे तैयारी करनी चाहिए, या फिर स्टूडेंट ने बहुत तैयारी की थी उसके बावजूद स्टूडेंट को एग्जाम बड़ा ही मुश्किल लगा। समझ गए? अब इस तरह के क्वेश्चन करने का तरीका क्या है, आपको जब एक्शन समझ में ना आ रहा हो फर्स्ट कौन सा सेकंड कौन सा है, तो आप जो है ना सारी नज़र डालें किस पे, पास्ट परफेक्ट टेंस पे। पास्ट परफेक्ट टेंस का मतलब क्या होता है, पास्ट ऑफ पास्ट। मान लो मैं ऐसे आपको बोलूं मैंने सुबह दस बजे नाश्ता किया था और फिर मैं बोलूं सात बजे मैंने चाय पी थी सुबह के, दस बजे ब्रेकफास्ट, सात बजे टी। तो ये पास्ट का पास्ट है सात बजे वाला टाइम। मैं अभी बज रहे हैं दोपहर के तीन बजे, मैं दस बजे की बात कर रहा हूँ, ये होगी पास्ट की बात। और ये जो सात बजे की बात है ना, ये पास्ट का भी पास्ट है, ये होगी पास्ट परफेक्ट की बात। तो जिस टेंस में पास्ट परफेक्ट को यूज किया जाता है उस पास्ट परफेक्ट को यूज करके हम बताते हैं कि ये पास्ट का भी पास्ट है। तो जो घटना पास्ट में हुई है उससे पहले ये वाली घटना हुई है, समझ गए ना। तो परफेक्ट टेंस जहां पे लगा हो पास्ट टेंस, समझ लेना वो काम पहले हुआ है और उसके बाद वाला काम हुआ है दूसरा वाला काम। अब देखो सेंटेंस कैसा है, स्टूडेंट ने प्रिपेयर किया था बहुत ज़्यादा इस एग्जाम के लिए, स्टूडेंट ने प्रिपेयर किया था बहुत ज़्यादा इस एग्जाम के लिए, फर्स्ट एक्शन। और सेकंड एक्शन क्या है, स्टूडेंट ने पाया इस एग्जाम को बड़ा ही मुश्किल क्रैक करने में। समझ रहे हो, बिल्कुल मीनिंग बदल गया सारा का सारा। स्टूडेंट ने बहुत मेहनत की थी, फर्स्ट एक्शन है, बहुत मेहनत करके बैठा था, लेकिन एग्जाम में बैठा तो सिट्टी बिट्टी गुल हो गई, एग्जाम को बड़ा ही डिफिकल्ट पाया। अब देखो इन दोनों के अंदर आपको दिखेगा कॉन्ट्रास्ट, मेहनत की फिर भी एग्जाम मुश्किल लग रहा है, कॉन्ट्रास्ट लग रहा है, अग्रीमेंट नहीं हो रहा है। आपको यहाँ पे कंजंक्शन चाहिए किसके पहले, फर्स्ट एक्शन से पहले। फर्स्ट एक्शन से पहले आती है दो, ऑल्दो या वाइल। यहाँ पे मैं यूज करूंगा किसको, वाइल नहीं आ सकती क्योंकि दोनों जो है एक साथ नहीं हो रहे हैं ना, एक टाइम पे नहीं हो रहे हैं, यूज करूंगा ऑल्दो को। Many students found this exam too difficult to crack although they had prepared very hard for it. समझ गए, फॉर्मूला बता दिया मैंने आपको, पास्ट परफेक्ट दिख जाए समझ जाना। एक सेंटेंस और करवा रहा हूं, इससे मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट आपका क्लियर हो जाएगा, है ना। Many student had found this exam too difficult to crack, यहाँ पे कुछ डालना है, they prepared very hard for it. ध्यान से देखो किस में आ रहा है भाई, पास्ट परफेक्ट, हैड फाउंड यहाँ पे आ रहा है। मतलब पहला एक्शन है एग्जाम को डिफिकल्ट पाना। स्टूडेंट ने पहले एग्जाम का पास्ट ईयर प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखा और पता लगा उसको बड़ा ही मुश्किल है, और फिर सेकंड एक्शन क्या हुआ, उसने बड़ा हार्ड उसके लिए प्रिपेयर किया। दोनों एक्शन जो हैं इस तरीके से हो रहे हैं, ये पहला है, ये पहला है, ये दूसरा है, और दोनों के बीच में अग्रीमेंट भी है। डिफिकल्ट था इसीलिए प्रिपरेशन भी हार्ड की, समझ गए ना। सेकंड एक्शन से पहले मुझे एक कंजंक्शन चाहिए, अग्रीमेंट वाली चार्ट में जाऊंगा, इस वाली को यूज करूंगा और यहां लिख करके आऊंगा सो, देयरफॉर या हेंस। फॉर्मल है तो देयरफॉर, इनफॉर्मल है तो सो, और हेंस आपको पता है स्टेप बाय स्टेप मैनर में हेंस लिखा जाता है। समझ गए। Past perfect tense is your is your ultimate clue, कौन सा जो है एक्शन पहले और कौन सा एक्शन बाद में।
चलिए अब आ जाओ फटाफट से अपने क्विज पे। ये क्वेश्चन हैं आपके पांच, जो मैंने आपको सिखाया पांचों क्वेश्चन पे अप्लाई होगा। आंसर्स भी दे रहा हूँ फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के। एक और चीज़, आप चैनल पे जाओ, होम पेज पे, आप इसी वीडियो के कमेंट्स में जाओगे ना, सबसे पहले तो आपको आंसर मिल जाएंगे इस तरीके से यहाँ पे, है ना। और दूसरा आपको मिलेगा एक लिंक पूरी English grammar का शुरू से। तो यहाँ से आप पूरी ग्रामर को देखें, जैसे उनतालीसवां पार्ट चल रहा है तो आप शुरू से आओ चल करके, और नीचे से जिस भी पार्ट के आपको आंसर चाहिए हो फर्स्ट कमेंट में ही आपको नीचे आंसर भी लिखे हुए मिल जाएंगे। इस लिंक को प्रेस करोगे तो पूरी ग्रामर इस तरह से खुल जाएगी, स्टेप बाय स्टेप जो आपको वीडियोज़ मिलने लगेंगी। चला के देखना, क्विज़ को अटैम्प्ट करना, अपना स्कोर मुझे बताना, मेरे आंसर से अपने आंसर को मैच करना और बताना कितने नंबर आपको आउट ऑफ फाइव मिले। अच्छी लगी हो वीडियो, आपने सीखा हो तो लाइक करके मुझे बताएं, शेयर करके बताएं। कंटेंट वो दे रहा हूं जो पेड वाली ऐप्स भी पैसे लेने के बाद भी आपको उतना डिटेल में नहीं देती हैं। कुछ अलग करने के लिए यूट्यूब पे आया हूं मैं, ज़रूर से इसको शेयर करें, स्प्रेड करें। मैं चाहता हूं ये कंटेंट हर आदमी अफोर्ड कर पाए, इतना ईजी हो सबके लिए क्वालिटी एजुकेशन को यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट लेना। चलिए, अंटिल then signing out.